Hey everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज बहुत ही टेस्टी सा स्वीट डिश की रेसिपी लाई हूँ, कलाकंद। बहुत ही स्वादिष्ट, बिल्कुल हलवाई जैसा, दानेदार हलवाई जैसी रेसिपी बिल्कुल 20 मिनट में हम बनाएँगे घर में और घर के मौजूद सामान से हम बनाएँगे। बहुत ही स्वादिष्ट, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए आज की ये मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं और अगर अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन भी ज़रूर दबाइएगा। और बिना झंझट के कलाकंद बनाने की ये रेसिपी हम शुरू करते हैं। तो चलिए पहले हम कुछ सामग्री देख लेते हैं कि हमें इसमें क्या डालना है। मैंने यहाँ पे लिया है 200 ग्राम पनीर और इस तरह से हमने ग्रेट कर लिया है, कद्दूकस कर लिया है। साथ ही में हमने लिया है थोड़े से ड्राई फ्रूट्स, जिसमें मैंने लिया है काजू और बादाम। और यहाँ पे लिया है आधा छोटा चम्मच के करीब इलायची पाउडर, एक कटोरी चीनी ले लिया है। और अगर आप चाहें तो पाउडर वाली चीनी का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसके साथ ही मैंने लिया है मिल्क पाउडर एक कटोरी के करीब। साथ ही में मैंने यहाँ पे दूध रखा था गर्म होने के लिए। दो से तीन बार हमने इसे गर्म किया है। आ, मैंने इसे ले लिया है लोहे की कढ़ाई में। अगर आप चाहें तो नॉन स्टिक का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसे हम तीन बार से चार तीन से चार बार तक अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे। और गर्म जब ये अच्छे से हो जाए तब हम इसमें डाल देंगे मिल्क पाउडर। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी करीब मिल्क पाउडर लिया है और दूध में डाल करके अच्छी तरह से इसे हमें मिक्स कर लेना है। बस अच्छे से आप मिक्स इसको कीजिए, कोई इसमें गुठलियाँ नहीं रहे। अच्छी तरह से इसे मिक्स कीजिए और गैस को आप रखिए मीडियम टू स्लो, बिल्कुल स्लो पर भी रख सकते हैं और अच्छे से आपको इसे मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो पाउडर है ना वो दूध में अच्छी तरह से मिक्स होकर तैयार हो चुका है। तो अब हम इसमें पनीर ऐड करेंगे। पनीर को मैंने ग्रेट किया हुआ है और 200 ग्राम पनीर का हमने यहाँ पे यूज़ किया है। करीबन हमारा दूध है डेढ़ लीटर और इसमें हम 200 ग्राम पनीर डालते हैं। तो ये हम पनीर डाल देते हैं और पनीर डाल करके इसे हम अच्छे तरह से मिलाते रहेंगे, चलाते रहेंगे। आप चाहें तो बीच बीच में इसे चलाते रहिए ताकि जो ये हमारा पनीर और दूध है ना नीचे ना लगे और बहुत ही अच्छी तरह से आपको इसे मिला लेना है। करीबन इसकी जो क्वांटिटी है ना बिल्कुल आधी से कम हो जाए, जो दूध है वो बिल्कुल सूख जाना चाहिए अच्छी तरह से, तब तक आप इसे मिलाते रहिए। तो यहाँ पे देखिए इसकी क्वांटिटी बहुत कम हो चुकी है, बहुत ही अच्छे से कम हो चुका है। दूध जो है वो एक्स्ट्रा जो था वो कुछ भी इसमें दिखाई नहीं दे रहा है और इसका कलर भी थोड़ा चेंज हो गया है। अगर आप चाहें तो यहाँ पर नॉर्मल दूध का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने फुल फैट क्रीम का यूज़ किया है। बस अब ये देखिए ऑलमोस्ट ये हमारा जो दूध है वो पूरी तरह से जल चुका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो दूध है और पनीर है वो पूरी तरह से अच्छे से मिक्स हो चुका है और दूध की क्वांटिटी जो है वो पूरी तरह से जल चुकी है। तो अब अभी हम और इसे थोड़ा सा मिला लेंगे। ये थोड़ा सा और इसका जो दूध है ना वो मिल चुका है। अब एक बार इसको चलाइए वापस से और जब दूध हमारा इस स्टेज पर आ जाए तब हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। आप चीनी अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। और चीनी डालिए, साथ ही में डाल दीजिए इलायची पाउडर आधा छोटा चम्मच और अच्छे से अब हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो जैसे ही कि हम चीनी डालेंगे ना तो इसका थोड़ा सा कलर और चेंज हो जाएगा और इसे, इसमें थोड़ा और पतला हो जाएगा क्योंकि चीनी मेल्ट होगा तो ये पतला होगा थोड़ा, लेकिन आपको वापस इसे फ्राई करना है करीबन पाँच से दस मिनट वापस हम फ्राई करेंगे मीडियम टू हाई पर या फिर मीडियम फ्लेम पर आप इसे फ्राई कर लीजिए। तो ऑलमोस्ट हमारा जो कलाकंद है ना वो फ्राई हो गया है बहुत ही अच्छी तरह से और आप कलर देख सकते हैं इसका कलर कितना चेंज हो गया है। आप गैस को तेज़ करके भी इसे डायरेक्ट चला सकते हैं। इसे हल्के हाथ से चलाइए और ये देखिए बन गया है हमारा कलाकंद। तो अब हम इसे एक प्लेट पर थोड़ा सा घी डालेंगे और घी डाल करके चारों तरफ़ से हम इसे सेट कर लेंगे। अब ये देखिए हमारा जो हमने कलाकंद का ये बनाया ना, वो बहुत ही अच्छे से सेट हो चुका है। तो अब हम इस थाली के ऊपर इसे रख देते हैं और बराबर से इसको हम सेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने इसे सेट कर लिया है। करीबन एक से डेढ़ घंटे के लिए हम इसे फ्रिज में रख देंगे ताकि जो ये कलाकंद है ना, वो हमारा जम जाए। तो अब मैं चलती हूँ इसको फ्रिज में रखने के लिए। फ्रिज में रखने से पहले आप इसमें डाल दीजिए ड्राई फ्रूट्स। आपको जो भी पसंद है आप वो ड्राई फ्रूट्स यहाँ पे डाल सकते हैं। बराबर से अच्छे से सजा दीजिए ड्राई फ्रूट्स से। और अब आप इसे एक से डेढ़ घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिए। तो यहाँ पर हमने इसे अच्छे से सेट कर दिया है और इसे अब हम रख देते हैं फ्रिज में। और अब देखिए यहाँ पर हमने फ्रिज से बाहर निकाला है हमारे कलाकंद को और कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है। अब आप इसे एक शेप में कट कर लीजिए। यहाँ पर हमारा हलवाई स्टाइल कलाकंद बन के तैयार है। आप ज़रूर ट्राई कीजिए और अगर रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। बहुत ही टेस्टी सा कलाकंद बना था, हमने इसे अष्टमी के दिन भोग के लिए बनाया था और बहुत ही स्वादिष्ट, सबको प्रसाद बहुत अच्छा लगा। आप ज़रूर बनाइए और अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और यहाँ पर मैं आपको एक तोड़ कर दिखाती हूँ, बिल्कुल दानेदार और बहुत ही टेस्टी सा हमारा कलाकंद बना है। ये देखिए मैं आपको एक तोड़ कर दिखाती हूँ, बहुत ही स्वादिष्ट सा बना था। आपको अगर पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ऐसी ही टेस्टी सी रेसिपी के साथ फिर मिलती हूँ, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। Bye bye.